हेलो दोस्तों, मैं सौरभ हार्दिक स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार career update by engineer में। तो आज हम लोग यहां से करने वाले हैं welder की चौदह नंबर की क्लास, जिसमें हम लोग सीख रहे थे एमसीक्यू का, ठीक है। तो एमसीक्यू की जो है हमारी चौदह नंबर की क्लास है यहाँ पे, जो कि होने वाली है किसकी, एमसीक्यू की, ठीक है ना, welder एमसीक्यू की, ठीक है। Welder एमसीक्यू की चौदह नंबर की क्लास है जो हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है। हाँ, तो ये क्या होता है, ये हमारा जो ALP Technician होता है और जो भी हमारे क्या होते हैं और जो भी हमारे अदर वनडे एग्जाम होते हैं उनके लिए क्या होती है, ये क्लास हमारी होती है, ठीक है। और ये हमारा क्या होता है, इसमें हम लोग प्रीवियस ईयर करते हैं welder ट्रेड का, ठीक है ना। इसमें हम लोग क्या करते हैं, प्रीवियस ईयर जो है यहाँ पे करते हैं welder ट्रेड का, ठीक है ना, जिसकी हमारी टाइमिंग क्या रहती है एक पी एम, जिसमें हमारी टाइमिंग क्या रहती है एक पी एम की, ठीक है ना। इसमें हम लोग किस ट्रेड के क्वेश्चन करते हैं, welder के करते हैं, जिसपे हमारी टाइमिंग रहती है एक पी एम की, ठीक है। आगे हम लोग चलते हैं। तो ये जो हम, ये जो सभी को पता होगा कि यहाँ पे क्या है कि जो हमारा एक कोर्स चल रहा है ऐप पे, है ना, जो हमारा क्या है कि जो हमारा welder का एप्लीकेशन पे एक ऐप, वो क्या बोलते हैं, जिसमें हमारा ये मास्टर कोर्स चल रहा है ना, क्या हमारा ये मास्टर कोर्स जो चल रहा है एप्लीकेशन पे, है ना, इसकी जो है ये मात्र टू नाइन्टी नाइन रुपए का है। जो भी लोग तैयारी करना चाहते हैं तो इस बैच से जुड़ सकते हैं ना, जितने भी लोग सही ढंग से तैयारी करना चाहते हैं वो यहाँ पे जुड़ सकते हैं। ये हमारा क्या है कि लाइव बैच है, इसमें आपको लाइव क्लासेस मिलती हैं और वही लाइव क्लासेस क्या होती हैं, रिकॉर्डेड फॉर्म में अपलोड हो जाती है और pdf मिलता है, डाउट ग्रुप हो गया, उसके बाद मॉक टेस्ट, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलती हैं, ठीक है। तो जो लोग भी यहाँ पे जुड़ना चाहते हैं, ठीक है, कोर्स के साथ, वो लोग एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे career update by engineer, और वहाँ से क्या है कि वहाँ से आप जो है जुड़ सकते हैं इस कोर्स के अंदर, ठीक है। तो चलिए हम लोग चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ कि हाइड्रोलिक बैक प्रेशर वाल्व को कहाँ लगाया जाता है। जो हमारा हाइड्रोलिक <clears throat> बैक प्रेशर वाल्व होता है उसको कहाँ लगाया जाता है, ठीक है। हाँ ठीक है, ठीक है, हाँ उसका भी लाया जाएगा, ठीक है, ट्रैक्टर मैकेनिक का भी कोर्स आपका लाया जाएगा, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं कि हाइड्रोलिक प्रेशर, ठीक, हाइड्रोलिक ये जो हमारा होता है बैक प्रेशर वाल्व को कहाँ लगाया जाता है, ठीक है। जल्दी से यहाँ पे सभी लोग आंसर देंगे कि हाइड्रोलिक बैक प्रेशर को कहाँ लगाया जाता है, ठीक है। हाइड्रोलिक जो हमारा बैक प्रेशर जो होता है, हाइड्रोलिक जो हमारा बैक प्रेशर वाल्व होता है, इसको कहाँ लगाया जाता है, ठीक है। हाँ ठीक है, जल्दी से इसका आंसर सभी लोग करेंगे कि यहाँ पे जो है इसे कहाँ पे लगाया जाता है। ये जो हमारा बैक प्रेशर वाल्व होता है, हाइड्रोलिक बैक प्रेशर वाल्व होता है, इसको हम लोग कहाँ लगाते हैं, ठीक है। इसका आंसर हमारा क्या होगा, एसिटिलीन की सप्लाई में। हम लोग इसे कहाँ लगाते हैं, इसको हम लोग लगाते हैं एसिटिलीन की सप्लाई में, है ना। ये जो हमारा क्या होता है हाइड्रोलिक बैक प्रेशर वाल्व होता है, इसको हम लोग लगाते हैं एसिटिलीन की सप्लाई में। कहाँ लगाते हैं, एसिटिलीन की सप्लाई में, ठीक है ना। इसे हम लोग क्या होता है, इसे वाटर सील के नाम से भी जानते हैं ना। किससे जानते हैं, इसे वाटर सील के नाम से भी जानते हैं, ठीक है।
इसे वाटर सील के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। ये हमारा क्या होता है, इसे हम लोग वाटर सील भी बोल सकते हैं ना। ये क्या करता है कि जो हमारा क्या है बैक फायर को रोकता है ना, किसे रोकता है, बैक फायर को रोकता है, है ना। जिसमें हमारा क्या होता है, यह उच्च दाब व निम्न दाब दोनों के लिए प्रयोग किया जा सकता है। ये हमारा क्या है कि जो हमारा दाब होता है उच्च दाब और निम्न दाब दोनों के लिए जो है प्रयोग किया जा सकता है, ठीक है ना। ठीक है, जो भी कोर्स है आपका लॉन्च हो जाएगा, ठीक है, ट्रैक्टर का जो है, ठीक है, तो वो भी कोर्स आपका लॉन्च कर दिया जाएगा, ठीक है ना। हाँ ठीक है ना। तो यहाँ से हम लोग क्या है कि इसमें क्या होता है, ये हमारा जो होता है निम्न दाब, ठीक है, यहाँ से हमारा क्या होगा, ये निम्न दाब व उच्च दाब, है ना, निम्न दाब व उच्च दाब दोनों में प्रयोग किया जाता है, निम्न दाब व उच्च दाब दोनों में क्या होता है, प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। क्या किया जाता है, प्रयोग किया जाता है, ठीक है। ये जो हम, हमारा हाइड्रोलिक जो बैक प्रेशर वाल्व होता है, ये उच्च दाब और कहाँ पे, ठीक है, निम्न दाब दोनों जगह पे प्रयोग किया जाता है। हाँ, इसका ना क्या होगा आंसर हमारा ए नंबर सही होगा, है ना, ए नंबर, ठीक है। हाँ, ये हमारा क्या करता है कि इसका अगर हम लोग मुख्य उद्देश्य की बात करें तो ये जनरेटर में बैक फायर रोकने का काम करता है। क्या करता है, इसका मुख्य उद्देश्य होता है जनरेटर में बैक फायर को रोकना, है ना। क्या होता है, इसका मुख्य उद्देश्य होता है हमारा जनरेटर में बैक फायर को रोकना, ठीक है। क्या होता है, जनरेटर में बैक फायर को रोकना, जनरेटर में बैक फायर को रोकना, ठीक है ना। तो ये हमारा क्या होता है, ये हमारा इसका हाइड्रोलिक बैक प्रेशर वाल्व का जो काम होता है, ठीक है ना। तो हम लोग चलते हैं आगे अगले क्वेश्चन की तरफ कि अगला क्वेश्चन है अंतराल वेल्डिंग विधि कैसे की जाती है। जो हमारी अल्ट्रा आ, क्या होता है, अंतराल वेल्डिंग विधि होती है वो कैसे की जाती है, ठीक है। सभी लोग यहाँ पे जल्दी से बताएंगे कि जो हमारी अंतराल वेल्डिंग विधि होती है वो यहाँ पे कैसे की जाती है, ठीक है, वो यहाँ पे कैसे की जाती है, ठीक है। जल्दी से इसका आंसर जो है सभी लोग देंगे कि जो हमारी यहाँ पे क्या अंतराल वेल्डिंग विधि है ये कैसे की जाती है, ठीक है। अंतराल वेल्डिंग विधि जो है कैसे की जाती है, ठीक है, जल्दी से सभी लोग आंसर करेंगे, ठीक है।
हाँ इंजीनियरिंग ड्राइंग और साइंस का जो है आपका, ठीक है, स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, पंद्रह पंद्रह मार्च से आपका है ये कोर्स स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। इंजीनियरिंग ड्राइंग और बेसिक साइंस का जो भी आपका है पंद्रह मार्च से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। इसका आंसर दीजिए जल्दी से, इसका आंसर हमारा क्या होगा कि अंतराल वेल्डिंग विधि कैसे की जाती है, ठीक है। हाँ इसमें आंसर होगा हमारा सी नंबर कि अंतराल वेल्डिंग विधि हमारी क्या होती है, चैन और स्टेगर्ड टाइप, है ना, चैन और स्टेगर्ड टाइप से की जाती है। और ये क्या होती है, ये हमारा कहाँ पे स्थित होती है, ये हमारी क्या होती है, जो वेल्ड जोड़ के दोनों किनारों पर स्थित होती है ना, ये क्या होती है, वेल्ड जोड़ के दोनों किनारों पर स्थित होती है, ठीक है, वेल्ड जोड़ के दोनों किनारों पर स्थित होती है, वेल्ड जोड़ के दोनों किनारों पर स्थित होती है, वेल्ड जोड़ के दोनों किनारों पर स्थित होती है, ठीक है ना। क्या होता है, जो हमारे वेल्ड जोड़ होते हैं तो वेल्ड जोड़ के दोनों किनारों पर ये हमारी स्थित होती है, ठीक है ना। हाँ तो यहाँ से क्या होता है कि ये हमारा क्या है कि चैन और स्टैगर्ड टाइप है ना, किस विधि से की जाती है, ठीक है, तो चैन और स्टैगर्ड विधि से हमारी जो है ये यहाँ पे की जाती है अंतराल वेल्डिंग, ठीक है ना। आगे हम लोग चलते हैं कि धारा के तीन प्रभाव कौन कौन से होते हैं, धारा के हमारे तीन प्रभाव कौन कौन से होते हैं उनके बारे में सभी को यहाँ पे आंसर देना है कि जो हमारे धारा के प्रभाव होते हैं वो कौन कौन से होते हैं, ठीक है। बहुत ही हमारा सिंपल क्वेश्चन है, तो इसमें आप सभी लोग इसका आंसर करेंगे, ठीक है, कि धारा के प्रभाव जो है कौन से तीन तीन हो, कौन से जो है तीन यहाँ पे धारा के प्रभाव दिए गए हैं, ठीक है। हाँ ठीक है, इसका आंसर जो है सभी लोग देंगे जल्दी से कि धारा के कौन कौन से तीन प्रभाव हैं, ठीक है, धारा के कौन कौन से तीन प्रभाव हैं, जल्दी से सभी लोगों को आंसर देना है इसका, ठीक है। ठीक है, तो इसका हमारा आंसर क्या होगा, इसका आंसर हमारा होगा सी नंबर की उष्मीय, चुंबकीय और रासायनिक, है ना। क्या होगा यहाँ पे तीसरे का हमारा सी नंबर होगा उष्मीय, चुंबकीय और क्या होगा रासायनिक, ठीक है ना। ठीक है, अगर यहाँ पे हम लोग बात करते हैं जो हमारा उष्मीय होता है, ठीक है, जो अगर हम लोग यहाँ पे उष्मीय की बात करते हैं तो उष्मीय हमारा क्या होता है, जो हमारा उष्मीय प्रभाव होता है वो हमारा यहाँ पे कैसे होता है, यहाँ पे हमारा सी नंबर आंसर सही होगा, ठीक है, यहाँ पे जो हमारा आंसर सही होगा वो हमारा होगा सी नंबर, उष्मीय, चुंबकीय और रासायनिक, ये तीनों प्रभाव होते हैं धारा के, ठीक है। तो उष्मीय प्रभाव हमारा क्या होता है, उष्मीय प्रभाव होता है बिजली द्वारा चालक के प्रतिरोध या प्रेरण से उत्पन्न होता है ना। ये क्या होता है, बिजली द्वारा, ठीक है, ये क्या करता है, बिजली द्वारा, ठीक है, चालक के प्रतिरोध चालक के प्रतिरोध या, ठीक है, क्या होता है, चालक का जो हमारा यहाँ पे प्रतिरोध होता है, क्या होता है उसमें बिजली द्वारा चालक का जो प्रतिरोध होता है और जो प्रेरण क्या होता है ना, प्रतिरोध व प्रेरण के कारण उत्पन्न होता है, प्रतिरोध व प्रेरण के कारण जो है उत्पन्न होता है, ठीक है, प्रेरण के कारण उत्पन्न होता है, ठीक है। क्या होता है, बिजली द्वारा चालक के प्रतिरोध व प्रेरण के कारण उत्पन्न होता है, ठीक है ना, बिजली, बिजली द्वारा चालक के प्रतिरोध और क्या होता है, प्रेरण से उत्पन्न होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, ठीक है, इसका फार्मूला अगर बात करते हैं तो H बराबर आई स्क्वायर आर टी, ठीक है। इसका फार्मूला अगर हीट का बात करते हैं, ठीक है, तो H बराबर आई स्क्वायर आर टी है ना। क्या होता है, H बराबर आई स्क्वायर आर टी हमारा इसका फार्मूला होता है, ठीक है ना। उसमें जो हमारा ये होता है, उसमें जो प्रभाव होता है, जो हीट होती है, इसका हमारा यहाँ पे ये फार्मूला होता है, ठीक है, जिसका हमारा मात्रक क्या होता है, जूल होता है या वाट सेकेंड भी हम लोग इसे बोल सकते हैं ना। इसका क्या होता है, जूल होता है, है ना। अगर हम लोग यहाँ पे चुंबकीय प्रभाव की बात करें तो चुंबकीय प्रभाव हमारा क्या होता है, जब विद्युत धारा किसी चालक से गुजरती है तो उसके चारों ओर क्या होता है, जो प्रभाव उत्पन्न होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, चुंबकीय प्रभाव बोलते हैं ना। हाँ ठीक है, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमारा क्या है कि उसमी में क्या, क्या हम बात कर रहे थे, चुंबकीय में। तो चुंबकीय में क्या होता है, विद्युत धारा किसी चालक से गुजरती है तो चारों ओर एक विद्युत चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, वो हमारा क्या हो जाता है, उसका चुंबकीय प्रभाव हो जाता है। रासायनिक प्रभाव क्या होता है, जैसे कि हमारे क्या होते हैं, जो हमारे रासायनिक सब्सटेंस होते हैं, जैसे कि अगर उन्हें क्या है कि पानी में मिलाया गया है और उसमें हम लोग क्या करते हैं, अगर हम लोग उसमें विद्युत का प्रवाह करते हैं तो वो क्या होते हैं, अपघटित हो जाते हैं ना, अलग अलग भागों में टूट जाते हैं। तो वो हमारा क्या होता है, वो हमारा रासायनिक क्या होता है, रासायनिक प्रभाव होता है ना। क्या प्रभाव होता है, रासायनिक प्रभाव होता है। जैसे कि कोई भी सब्सटेंस है रासायनिक जो आपस में मिले हुए हैं, उसमें हम लोग क्या करते हैं कि अगर हम लोग इलेक्ट्रॉन जो है, ये हमारी जो इलेक्ट्रिक है यानी कि उष्मा है, इसका प्रवाह करते हैं तो क्या हो जाते हैं, अपघटित हो जाते हैं ना। क्या हो जाते हैं, अपघटित हो जाते हैं, ठीक है। ठीक है, अलग कोर्स चाहिए तो आप लोग उसके लिए इंतजार करिए, ठीक है ना। हाँ ठीक है, क्या होता है उसमें से कुछ चीजें सेम होती हैं जो आपकी वहां से मैच कर जाएंगी, ठीक है ना। अलग से कोर्स चाहिए तो वो भी आएगा, उसके लिए थोड़ा सा इंतजार आपको करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये होता है हमारा यहाँ से तीसरा क्वेश्चन। आगे हम लोग चलते हैं, एलाई स्टील के हाई प्रेशर पाइप को वेल्ड करने के, ठीक है, किस विधि का उपयोग किया जाता है ना। जो हमारा क्या होता है, एलाई स्टील के हाई प्रेशर पाइप को वेल्ड करने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है, अपर वेल्ड विधि या डाउन हिल या रोल या इनमें से कोई नहीं। जल्दी से सभी लोग इसका आंसर करेंगे कि किस विधि का यहाँ पे प्रयोग किया जाता है।
ठीक है, यहाँ पे जो एलॉय स्टील के हाई प्रेशर जो पाइप को वेल्ड करने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है, जल्दी से यहाँ पे सभी लोग आंसर करेंगे। ठीक है, यहाँ पे चौथे नंबर का आंसर सभी लोग करेंगे। ठीक है, ठीक है, हाँ ए नंबर, यहाँ पे श्याम जी ने आंसर किया हुआ है ए नंबर। इसका हमारा आंसर क्या होगा, इसका हमारा होगा आंसर ए नंबर, है ना। ये जो अपहिल वेल्डिंग होती है ये हमारी कैसे की जाती है, ऊर्ध्वाधर, है ना, कैसे की जाती है, ऊर्ध्वाधर की जाती है। ठीक है, ऊर्ध्वाधर की जाती है। ठीक है, ये हमारी जो वेल्डिंग होती है ये हमारी कैसे की जाती है, ये हमारी जो वेल्डिंग होती है इसको हम लोग कैसे करते हैं, ऊर्ध्वाधर कहते हैं ना। कैसे, ऊर्ध्वाधर हम लोग इसे करते हैं। इसमें क्या होता है, वेल्डिंग हम लोग ऊपर, ये क्या होता है, इसमें हम लोग जो वेल्डिंग करते हैं, ठीक है, उसमें हम लोग क्या करते हैं, ऊपर से नीचे की ओर करते हैं ना। वेल्डिंग जो हम लोग करते हैं ऊपर से नीचे की ओर हम लोग यहाँ पे वेल्डिंग करते हैं। ठीक है, ऊर्ध्वाधर मतलब होता है ऊपर से नीचे की ओर, ठीक है, ऊपर से नीचे की ओर हम लोग यहाँ पे वेल्डिंग करते हैं, ऊपर से नीचे की ओर वेल्डिंग करते हैं। ठीक है, क्या करते हैं यहाँ पे, ऊपर से नीचे की ओर। जो हमारी ये अपील वेल्डिंग होती है ऊर्ध्वाधर वेल्डिंग की जाती है, जो ऊपर से नीचे की, है ना। हाँ, क्या होता है, ऊपर से नीचे की ओर, ठीक है। और ये क्या होता है, मोटे कार्यखंडों को लिए किया जाता है। ठीक है, हाँ, नीचे से ऊपर या क्या होता है, या ऊपर से नीचे की तरफ हमारा क्या कहने मतलब यहाँ पे ऊर्ध्वाधर है ना। और क्या होता है, या क्या होता है, मोटे कार्यखंडों को करने के लिए किया जाता है। किसके लिए, मोटे कार्यखंडों को करने के लिए, है ना, मोटे कार्यखंडों पे वेल्डिंग करने के लिए, मोटे कार्यखंडों पर वेल्डिंग के लिए, मोटे कार्यखंडों पर वेल्डिंग के लिए। ठीक है, ऊर्ध्वाधर मतलब हो गया या तो हम नीचे से ऊपर या फिर ऊपर से नीचे की ओर। ठीक है, और क्या होता है, मोटे कार्यखंडों पर वेल्डिंग के लिए। ठीक है, आगे हम लोग चलते हैं, जो हमारा अगला क्वेश्चन है, जब पदार्थ, जब क्या है, यहाँ पदार्थ की मोटाई 1.6 mm हो तो आदर्श वेल्डिंग के लिए वेल्डिंग स्पीड कितनी होनी चाहिए, है ना। जब पदार्थ की मोटाई 1.6 mm हो तो उसके लिए क्या है कि जो यहाँ पे वेल्डिंग स्पीड है, वेल्डिंग स्पीड हमारी कितनी होनी चाहिए। ठीक है, सभी लोग यहाँ पे आंसर करेंगे कि हमारी वेल्डिंग स्पीड है जो कितनी होनी चाहिए। ठीक है, हम्म। यहाँ पे आंसर, ठीक है, आंसर सिर्फ दो ही लोग दे रहे हैं, बाकी लोग आंसर नहीं दे रहे हैं ना, तो सभी को आंसर देना है। ठीक है ना, हाँ ठीक है, यहाँ पे सभी लोगों को आंसर करना है जल्दी से। ठीक है, पांचवें नंबर का आंसर सभी लोग करेंगे।
ठीक है, इसमें हमारा क्या होगा, इसका आंसर सभी लोग करेंगे कि पदार्थ की मोटाई अगर 1.6 mm है तो उसके लिए क्या है कि यहाँ पे जो हमारी वेल्डिंग स्पीड है वो हमें कितनी रखनी चाहिए। ठीक है, हाँ यहाँ पे आंसर आया ए नंबर यानी कि हंड्रेड परसेंट है ना, यहाँ पे ए नंबर यानी कि हंड्रेड परसेंट। और ये क्या होता है जो हमारा पचास एम एम, ठीक है, पचास एम एम पर क्या होता है मिनट होता है। इसमें हम लोग क्या करते हैं कि जो इस तरह से कटिंग की जाती है तो हमारा किसके अंदर आता है, ये हमारा आता है किसके अंदर, सबमर्ज्ड वेल्डिंग के अंतर्गत, है ना। ये हमारा किसके अंतर्गत आता है, यह हमारा सबमर्ज्ड वेल्डिंग के अंतर्गत आता है। ठीक है, ये हमारा जो है सबमर्ज्ड वेल्डिंग के अंतर्गत आता है। ठीक है, सबमर्ज्ड वेल्डिंग के अंतर्गत आता है, है ना। ये वेल्डिंग जो होती है हमारी सबमर्ज्ड, ठीक है, के अंतर्गत आता है। ठीक है, हाँ ठीक है। और क्या होता है, फ्लैट पोजीशन में वेल्ड करने के लिए, है ना। और क्या है कि फ्लैट पोजीशन में वेल्ड करने के लिए, ठीक है। आगे हम लोग चलते हैं। आगे हमारा क्या है कि निम्न में से किसका प्रयोग करके गलित वेल्ड धातु को वायुमंडलीय प्रदूषण से, है ना, यहाँ पे क्या है जो हमारी गलित वेल्ड धातु है इसको वायुमंडलीय प्रदूषण से आर्क वेल्डिंग में बचाया जा सकता है। क्या होता है कि इसमें से किसका प्रयोग करके गलित वेल्ड धातु को वायुमंडलीय प्रदूषण से आर्क वेल्डिंग में जो है बचाया जा सकता है। तो उसके लिए हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, फ्लक्स का प्रयोग करेंगे या सील्डिंग गैस का या इन दोनों का, किसका इस पे हम लोग प्रयोग करेंगे। तो सभी लोग जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पे, ठीक है, कि हम लोग यहाँ पे किसका प्रयोग करेंगे। ठीक है, छठवें नंबर का आंसर सभी लोगों को जल्दी से करना है। ठीक है, हाँ यहाँ पे हमारा आंसर क्या होगा, सी नंबर होगा। आंसर हमारा यहाँ पे क्या होगा, सी नंबर, है ना। क्या होता है जो हमारा वायुमंडलीय प्रदूषण से बचाने के लिए हम लोग यहाँ पे फ्लक्स का और सील्डिंग गैसों का दोनों का हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं ना। फ्लक्स का भी यूज करते हैं और सील्डिंग गैसों का भी हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं ना। क्या होता है आर्क की गर्मी से फ्लक्स पिघलकर क्या कर लेता है, सुरक्षात्मक वहाँ पे आवरण बना लेता है। जो हमारा फ्लक्स होता है, ये जो हम लोग वेल्डिंग करते हैं, जो आर्क होती है, तो उसकी गर्माहट से ये क्या करता है कि ये यहाँ पे क्या करता है, एक आवरण बना लेता है ना, जो क्या होता है सुरक्षित आवरण यहाँ पे बना लेता है, जिससे वायुमंडलीय प्रदूषण जो है वहां पे आर्क वेल्डिंग में नहीं हो पाता है। ठीक है, आगे हम लोग बात करते हैं इलेक्ट्रिक आर्क, स्प्रेइंग आर्क। ठीक है, इलेक्ट्रिक आर्क या स्प्रेइंग आर्क, ठीक है, स्प्रे सिस्टम के लिए कितने एम्पियर तक का सॉलिड स्टेट पावर स्रोत उपयोग में लिया जाता है। ठीक है, सातवें नंबर का आंसर जो है सभी लोग जल्दी से करेंगे। ठीक है, सातवें नंबर का आंसर सभी लोगों को जल्दी से करना है।
ठीक है, कि इलेक्ट्रिक आर्क स्प्रेइंग में, ठीक है, इलेक्ट्रिक आर्क स्प्रेइंग में, ठीक है, आर्क स्प्रे सिस्टम, यहाँ पे क्या कर लेंगे, इलेक्ट्रिक आर्क स्प्रेइंग में, है ना, स्प्रेइंग में आर्क स्प्रे सिस्टम के लिए कितने एम्पियर तक का सॉलिड स्टेट पावर, ठीक है, स्रोत उपयोग में लिया जाता है, ठीक है। इसका आंसर सभी लोग करेंगे सातवें नंबर का, ठीक है। सातवें नंबर का आंसर हमारा क्या होगा, हाँ यहाँ पे हमारा क्या होगा, ए नंबर सही होगा, 50 से 60 एम्पियर, है ना। कितना सही होगा यहाँ पे, यहाँ पे जो होगा हमारा 50 से 650, है ना। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ से होगा 50 से 650, ठीक है। कितना होगा, 50 से 650 एम्पियर होगा, ठीक है ना। कितना होगा यहाँ पे, 50 से 600, साढ़े छह सौ एम्पियर होगा, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन में सही कर लेंगे कि 50 से 650 एम्पियर होगा। कितना होगा, 50 से 650 एम्पियर, ठीक है। ये क्या होता है, ये हमारी सबसे पुरानी प्रक्रिया होती है जो हमारी यहाँ पे क्या होता है, इलेक्ट्रिक आर्क में जो स्प्रेइंग आर्क का होता है, ये हमारी सबसे पुरानी प्रक्रिया होती है। और इसमें क्या होता है, इसमें हमें ज़्यादा वो ज़्यादा एम्पियर की यहाँ पे ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसलिए क्या होगा, 50 से 650 एम्पियर ही यहाँ पे हमारा सही होगा, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं कि आर्क के द्वारा उत्पन्न उष्मा का कार्य, जो आर्क के द्वारा हीट उत्पन्न होती है उसका क्या कार्य होता है। जो आर्क के द्वारा, ठीक है, आर्क के द्वारा यहाँ पे क्या है कि उत्पन्न उष्मा का कार्य जो है क्या होता है, आर्क के द्वारा जो हीट उत्पन्न होती है उसका कार्य यहाँ पे क्या होता है, सभी लोगों को जल्दी से बताना है, ठीक है। आठवें नंबर का आंसर सभी लोग जल्दी से देंगे। आर्क के द्वारा उत्पन्न उष्मा का कार्य क्या होता है, ठीक है, इसका क्या होगा, जल्दी से आंसर करेंगे सभी लोग, ठीक है। आठवें का आंसर सभी लोग जल्दी से देंगे, ठीक है। आठवें का ए नंबर, हाँ यहाँ पे क्या होगा, आठवें का ए नंबर सही होगा, वेल्ड स्थान को पिघला देना। यानी कि ये जो हमारा है, जो हमारा आर्क के द्वारा हम लोग क्या करते हैं, आर्क के द्वारा जो उत्पन्न होती है उष्मा, उसका प्रयोग हम लोग क्या करते हैं कि जो वेल्ड स्थान को पिघला देता है ना, जो हमारी वेल्ड करने वाली धातु होती है उसको कहाँ तक पहुंचा देता है, उसके गलनांक यानी कि उसके गलन ताप तक पहुंचा दिया जाता है ना। किसके द्वारा, जो आर्क से हमारी उत्पन्न हुई हीट होती है ना, कहाँ तक उसे पहुंचा दिया जाता है, यहाँ पे उसके गलन ताप पर पहुंचा दिया जाता है ना, गलन तक पहुंचाकर उसे पिघलाया जाता है, ठीक है।
ठीक है ना। तो यहाँ पे हमारा क्या होगा, वेल्ड स्थान को पिघला देना, ठीक है ना। यहाँ पे वायरों को नहीं होता, ना कि वेल्ड गन, ना ही संपूर्ण कार्यखंड को, सिर्फ क्या होगा, जो हमारा वेल्ड स्थान होगा उसी को पिघलाता है, ठीक है। आगे हम लोग बात करेंगे ट्रांसफार्मर आर्क वेल्डिंग में कैसी पेनिट्रेशन प्राप्त होती है, ठीक है। यहाँ पे जो है ट्रांसफार्मर आर्क वेल्डिंग में कैसी पेनिट्रेशन जो है यहाँ पे प्राप्त होती है, ठीक है। सभी लोगों को आंसर करना है, जो हमारा यहाँ पे नौवां नंबर है, ठीक है। सभी लोग यहाँ पे जल्दी से बताएंगे नौवें नंबर का आंसर हमारा यहाँ पे क्या होगा, ठीक है। ट्रांसफार्मर आर्क वेल्डिंग से कैसी पेनिट्रेशन प्राप्त होती है, ठीक है। ट्रांसफार्मर आर्क वेल्डिंग से कैसी पेनिट्रेशन प्राप्त होती है, ठीक है। हाँ, यहाँ पे आंसर आ रहा है ए नंबर, है ना। आंसर यहाँ पे क्या आया है, अच्छी, है ना। तो क्या होता है ट्रांसफार्मर आर्क वेल्डिंग से कैसा पेनिट्रेशन प्राप्त होता है, यहाँ पे अच्छी पेनिट्रेशन जो है हमें यहाँ पे प्राप्त होता है ना। इसके द्वारा हम लोग क्या करते हैं, कोई दो धातुओं को जब हमें जोड़ना होता है ना, किन्हीं दो धातुओं को जोड़ना होता है तो उनकी सतह को मिलाकर रख दिया जाता है ना। और यहाँ पे क्या करते हैं, किसी उष्मा स्रोत के द्वारा गर्म करके उन्हें जोड़ा जाता है ना, जो हमारा क्या होता है ट्रांसफार्मर आर्क वेल्डिंग में। इसमें क्या होगा कि अच्छी पेनिट्रेशन जो है हमें यहाँ पे प्राप्त होती है, ठीक है। आगे हम लोग चलते हैं तो आगे हमारा क्या है, निम्न में से किस टार्च में एक अतिरिक्त वाल्व लगा होता है ना। कौन सी ऐसी टार्च है जिसमें क्या होता है, एक अतिरिक्त वाल्व लगा होता है, इसके बारे में सभी लोग यहाँ पे आंसर करेंगे, ठीक है। निम्न में से किस टार्च में एक अतिरिक्त वाल्व जो है लगा होता है, जल्दी से सभी लोग आंसर करेंगे। निम्न में से किस टार्च में जो होता है एक अतिरिक्त वाल्व लगा होता है। जल्दी से इसमें सभी लोग बताएंगे। दसवें का बी नंबर है ना, हाँ दसवें का बी नंबर, यहाँ पे दसवें का बी नंबर हमारा क्या है कि दसवें के बी नंबर में हमारा आंसर हो जाएगा कर्तन टार्च। कर, कर्तन टार्च हमारी जो होती है इसमें क्या होता है, एक अतिरिक्त वाल्व क्या होता है लगा होता है। क्या होता है, एक अतिरिक्त वाल्व जो यहाँ पे है वो लगा होता है, ठीक है ना। इसमें क्या करते हैं, गैस कर्तन ब्लो पाइप में कर्तन के दौरान ऑक्सीजन के नियंत्रण हेतु लीवर लगा होता है। इसमें क्या होता है कि ऑक्सीजन के नियंत्रण के लिए कर्तन टार्च में एक लीवर भी लगा होता है, ठीक है ना। हाँ यहाँ पे आंसर जो हमारा सही होगा बी नंबर सही होगा, ठीक है। हाँ यहाँ पे बी नंबर होगा कि कर्तन टार्च। कर्तन टार्च में हमारा क्या होता है, एक अतिरिक्त जो यहाँ पे होती है वाल्व लगी होती है, ठीक है ना। उसके बाद क्या है, निम्नलिखित वेल्डिंग मशीनों में किस मशीन को एसी तथा डीसी वेल्डिंग करने के लिए प्रयोग किया जाता है। ये जो हमारी मशीनें हैं तो इनमें से किस मशीन को एसी तथा डीसी दोनों प्रकार की वेल्डिंग करने के लिए यहाँ पे प्रयोग किया जाता है, ठीक है।
अच्छा ये क्वेश्चन पहले हो चुका है, ठीक है, तो चलिए एक बार और कर लेंगे अगर रिपीट हो गया है, ठीक है। इसका आंसर सभी लोग करेंगे। निम्न में से वेल्डिंग मशीन में एसी और डीसी के लिए दोनों के लिए किस वेल्डिंग का प्रयोग करता है। ग्यारहवें नंबर का आंसर सभी लोग जल्दी से देंगे। ग्यारह नंबर का आंसर जो है यहाँ पे सभी लोग देंगे, जल्दी से आंसर करेंगे, ठीक है। ग्यारहवें का क्या है कि डे नंबर, डी नंबर है ना, वेल्डिंग रेक्टिफायर। ग्यारहवें का हमारा क्या होगा, यहाँ पे ग्यारहवें का हमारा डी नंबर सही होगा। क्या होगा, जो हमारा ग्यारहवां होगा इसका डी नंबर सही होगा, वेल्डिंग रेक्टिफायर, ठीक है, ठीक है। इसे हम लोग ने पढ़ा था एक बार शायद, ठीक है, कि इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इन्वर्टर सेट रेक्टिफायर भी बोलते हैं, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, एसी से डीसी में कन्वर्ट करते हैं ना, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इन्वर्टर, ठीक है, इन्वर्टर सेट रेक्टिफायर होता है, ठीक है। इन्वर्टर सेट क्या होता है, रेक्टिफायर होता है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पे, इन्वर्टर सेट रेक्टिफायर, है ना। क्या बोल देते हैं इसे, इसे हम लोग बोल देते हैं इन्वर्टर टाइप वेल्डिंग मशीन भी कहा जाता है, या इन्वर्टर टाइप, ठीक है, इन्वर्टर सेट रेक्टिफायर, ठीक है, या इन्वर्टर टाइप इसे क्या बोला जाता है, इन्वर्टर टाइप वेल्डिंग मशीन, ठीक है, इन्वर्टर टाइप वेल्डिंग मशीन, जो कि क्या करता है, जो ये क्या करता है कि एसी को डीसी में बदल देता है ना, एसी को डीसी में बदलता है, एसी को डीसी में बदलता है। क्या करता है, एसी को डीसी में। इसे हम लोग इन्वर्टर टाइप वेल्डिंग मशीन भी कहते हैं, जो कि क्या करता है, एसी को डीसी में बदल देता है ना। क्या कर देता है, एसी को डीसी में बदल देता है, ठीक है। आगे हम लोग चलते हैं कि इलेक्ट्रोड का ए डब्ल्यू एस कोड ई से शुरू होता है ना, और इसमें आगे चार अक्षर होते हैं, इसका तीसरा अक्षर क्या दर्शाता है ना, इसका जो है यहाँ पे इसका तीसरा अक्षर जो है वो यहाँ पे क्या दर्शाएगा, ठीक है। सभी लोगों को जल्दी से बताना है कि इसका तीसरा अक्षर है जो यहाँ पे क्या दर्शाएगा, ठीक है। सभी लोग जल्दी से आंसर करेंगे कि क्या दर्शाता है। यहाँ पे बारहवें नंबर का आंसर जो है सभी लोगों को बताना है। डब्ल्यू एस कोड ई, ई से शुरू होता है तो इसमें आगे चार अक्षर होते हैं, तो इसका तीसरा अक्षर क्या दर्शाता है, ठीक है। ये जो हमारा ई से शुरू होता है तो इसमें आगे हमारे कितने अक्षर होते हैं, चार होते हैं, ठीक है। कितने होते हैं, चार अक्षर होते हैं।
आपको बताना है, जैसे कि मान लीजिए ये हमारा हो गया ई, इसके आगे आपको अगर कितने दे दिए गए हैं, चार अक्षर दे दिए गए हैं, तो ये तीसरा आपका क्या दर्शाता है, इसके बारे में यहाँ पे आपको बताना है, ठीक है। यहाँ पे आंसर आ रहा है बी नंबर, है ना। आंसर क्या आ रहा है, वेल्डिंग में स्थिति। आंसर यहाँ पे बारहवें का आ रहा है बी नंबर, ठीक है। बारहवें नंबर का आंसर यहाँ पे कितना दे रहे हैं सभी लोग, बी नंबर दे रहे हैं। वेल्डिंग की स्थिति, है ना। क्या होता है यहाँ पे, तीसरा अक्षर क्या करता है कि यहाँ पे वेल्डिंग की स्थिति दर्शाता है, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे हमारा क्या होगा, ये वेल्डिंग की स्थिति को दर्शाता है। किसे दर्शाता है, वेल्डिंग की स्थिति को। क्या दर्शाएगा, वेल्डिंग की स्थिति, है ना, वेल्डिंग की स्थिति दर्शाएगा, ठीक है। अगर हम लोग इस चौथे की बात करते हैं तो ये हमारा क्या दर्शाता है, चौथा नंबर जो होता है हमारा धारा को दर्शाता है ना, कि इलेक्ट्रोड के लिए, ठीक है ना, ठीक है। यहाँ पे हमारा क्या होता है कि यहाँ पे धारा दर्शाता है ना, कि क्या दर्शाता है, ठीक है, यहाँ पे धारा दर्शाता है, ठीक है, ठीक है ना। हाँ, जैसे ई साठ तेरह ले लें, कुछ भी ले लें, तो हमारा क्या दर्शाएगा तीसरा, ये हमारा वेल्डिंग की स्थिति दर्शाएगा और ये हमारा उसकी धारा दर्शाएगा, ठीक है ना। इसी तरह इन शब्द, इन सारे चीजों का क्या होता है, अपना अपना एक मतलब होता है ना, क्या होता है इनका, ठीक है, ठीक है। ये हमारा जो तीसरा शब्द होता है वेल्डिंग की स्थिति को दर्शाता है, ठीक है। आगे हम लोग चलते हैं। आगे हमारा क्या है कि जब वेल्ड क्षैतिज टाइप के बॉटम की ओर गैस द्वारा वेल्डिंग करता है, जब क्या करता है, जब वेल्ड क्षैतिज पाइप के बॉटम की ओर गैस द्वारा वेल्डिंग करता है तो पिघली हुई धातु को सही स्थान पर पकड़ता है, है ना, तो पिघली हुई धातु को सही स्थान पर पकड़ता है। तो यहाँ पे आपको आंसर देना है, ठीक है। हम्म, ई आर साठ तेरह, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको आंसर देना है जल्दी से, ठीक है। इसमें हमारा तेरहवें नंबर का जो आंसर है, तेरहवें नंबर का आंसर हमारा क्या होगा, ठीक है। जल्दी से सभी लोगों को आंसर देना है, इसका सभी लोग आंसर करेंगे कि इसमें हमारा क्या होगा तेरहवें नंबर में, ठीक है। और जो हमारा जो वेल्ड का जो कोड होता है तो उसके बारे में हम लोग आज क्या है कि आज की जो तीन बजे क्लास होगी उसमें हम लोग यही समझेंगे कि ये जो चारों अक्षर होते हैं, ठीक है, I S और क्या होता है कि जो हमारे जितने भी प्रणाली होती है इनके बारे में हम लोग यहाँ पे, ठीक है, सारी चीजें आज हम लोग देखेंगे क्लास में, ठीक है।
हाँ, इसका आंसर आ रहा है बी नंबर, सरफेस टेंशन। यहाँ पे हमारा क्या होगा कि सरफेस टेंशन पकड़ता है ना, क्या पकड़ता है, सही स्थान पर सरफेस टेंशन जो होता है हमारा वो पकड़ता है, ठीक है। हाँ, यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हमारा होगा बी नंबर, है ना, गुरुत्व बल नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है, गुरुत्व बल नहीं होगा, ठीक है, ठीक है ना। यहाँ पे जो है हमारा गुरुत्व बल नहीं होगा, इसमें हमारा क्या होगा, सरफेस टेंशन जो होता है वो यहाँ पे पकड़ता है, ठीक है ना, गुरुत्व बल यहाँ पे नहीं होगा, ठीक है, ठीक है ना रवि जी। यहाँ पे क्या है कि गुरुत्व बल जो है वो नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे हमारा जो होगा, यहाँ पे हमारा क्या होगा, सरफेस टेंशन होगा, क्या होगा, सरफेस टेंशन होगा, ठीक है। जब welder क्षैतिज पाइप के बॉटम की ओर गैस द्वारा वेल्डिंग करता है तो पिघली हुई धातु को वेल्डिंग टार्च की फ्लेम तथा धातु की सतह के बीच सही नियंत्रित करता है ना। यह विधि क्या होती है, कठिन होती है, इसमें इसको पकड़ने के लिए हम लोग क्या करते हैं, सरफेस टेंशन का जो है प्रयोग करते हैं, ठीक है ना। हम्म, इलेक्ट्रीशियन का बैच, ठीक है, इलेक्ट्रीशियन का बैच भी आपको मार्च लास्ट में आ जाएगा, ठीक है ना। मार्च लास्ट में भी आपका क्या है कि इलेक्ट्रीशियन का बैच जो है वो आ जाएगा, ठीक है। हाँ, यहाँ पे बात करते हैं उच्च हीट इनपुट पदार्थ के किस गुण को प्रभावित करता है। उच्च हीट जो होता है इनपुट पदार्थ के किस गुण को प्रभावित करता है, सभी लोगों को यहाँ पे जल्दी से आंसर करना है कि उच्च हीट इनपुट पदार्थ के किस गुण को प्रभावित करता है, ठीक है। उच्च हीट जो होता है तो हमारे जो हमारा इनपुट पदार्थ होता है उसके किस गुण को प्रभावित करता है, भौतिक को प्रभावित करता है या यांत्रिक या रासायनिक, किसको प्रभावित करता है। जल्दी से इसका आंसर देंगे सभी लोग। चौदहवें नंबर का आंसर सभी लोगों को देना है, ठीक है, और जल्दी से आंसर करेंगे, ठीक है। उच्च हीट इनपुट पदार्थ के किस गुण को प्रभावित करता है, ठीक है। यहाँ पे क्या आंसर आ रहा है, आंसर हमारा ए आ रहा है ना। यहाँ पे आंसर क्या आ रहा है, ए नंबर आ रहा है। यहाँ पे आंसर होगा हमारा, यहाँ पे आंसर होगा हमारा बी नंबर, यानी कि यांत्रिक। क्या होगा, यांत्रिक। यहाँ पे आंसर हमारा क्या होगा, बी नंबर होगा, ठीक है। हाँ, यहाँ पे हमारा क्या होगा, यहाँ पे हमारा बी नंबर होगा। ये क्वेश्चन आपका पहले नहीं हुआ है, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, बी नंबर होगा आंसर, ठीक है ना। उच्च हीट इनपुट पदार्थ के किस गुण को प्रभावित करता है, तो यहाँ पे होगा उच्च हीट इनपुट पदार्थ भौतिक, ठीक है, यांत्रिक गुण को जो है प्रभावित करता है, ठीक है ना, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है कि जब हम लोग उच्च हीट प्रदान करते हैं ना, तो उसमें क्या होता है कि उच्च हीट प्रदान करने पर, ठीक है, पदार्थ के क्या होता है, तन्यता में वृद्धि और सामर्थ्य में कमी होती है ना। उच्च हीट प्रदान करने से पदार्थ के तन्यता में वृद्धि होती है, क्या होती है, पदार्थ के तन्यता में वृद्धि, ठीक है, तन्यता में वृद्धि और सामर्थ्य में क्या होती है, कमी होती है ना, क्या होती है, सामर्थ्य में कमी होती है, ठीक है, सामर्थ्य में क्या होती है कि कमी होती है, ठीक है ना। क्या होगा यहाँ पे, तन्यता में वृद्धि होगी, ठीक है ना, क्या होगा, तन्यता में वृद्धि और सामर्थ्य में जो है कमी होती है, ठीक है, ठीक है। आगे यहाँ पे आप लोगों को आंसर देना है कि धातुमल अंतर्वेशन की उत्पत्ति का कारण नहीं है, धातुमल अंतर्वेशन की उत्पत्ति का कारण क्या नहीं है, ठीक है। सभी लोगों को यहाँ पे जो है आंसर देना है जल्दी से, ठीक है। यहाँ पे धातुमल अंतर्वेशन की उत्पत्ति का कारण नहीं है, ठीक है, जल्दी से सभी लोग आंसर करेंगे, ठीक है, कि यहाँ पे क्या नहीं है, जोड़ों की अनुचित फीलिंग या धारा की कम मात्रा या उच्च गुणवत्ता की पूरक क्षणों का प्रयोग, ठीक है, या अनुचित सफाई। सभी लोगों को जल्दी से यहाँ पे आंसर देना है, ठीक है, ठीक है, सभी लोग यहाँ पे जल्दी से आंसर करेंगे, ठीक है, जल्दी से इसका आंसर सभी लोग करेंगे। केजीएन जी यहाँ पे आंसर दे रहे हैं इसका ए नंबर, पंद्रहवें का नंबर क्या आ रहा है, ए नंबर यहाँ पे आंसर आया है, ठीक है। श्याम जी ने आंसर दिया यहाँ पे सी नंबर। यहाँ पे हमारा जो करेक्ट आंसर है वो हमारा क्या होगा, उच्च गुणवत्ता की पूरक क्षणों का प्रयोग करना है ना। जो धातुमल अंतर्वेशन की उत्पत्ति का कारण नहीं है, उच्च गुणवत्ता की पूरक क्षणों का प्रयोग करना है ना। धातुमल अंतर्वेशन हमारा होता क्या है इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं कि धातुमल अंतर्वेशन, ठीक है, धातुमल अंतर्वेशन हमारा क्या होता है, ठीक है। तो धातुमल अंतर्वेशन जो हमारा होता है इसके बारे में क्या होता है, जो धातुओं में मैल जमा रह जाता है, क्या होता है, जो धातुओं में क्या होता है, वेल्ड धातु में मैल का रह जाना ही क्या कहलाता है कि धातु अंतर्वेशन, है ना। क्या कहलाता है, वेल्ड धातु में मैल का रह जाना ही क्या कहलाता है, ठीक है, वेल्ड धातु में मैल का रह जाना ही, मैल का रह जाना ही क्या कहलाता है, धातुमल अंतर्वेशन, है ना। क्या कहलाता है, धातुमल अंतर्वेशन कहलाता है, धातुमल अंतर्वेशन जो है कहलाता है, ठीक है। इसे और भी क्या कहते हैं, इसे हम लोग क्या कहते हैं, धातुमल अंतर्वेशन को और क्या कहते हैं, ठीक है। पंद्रह का यहाँ पे सी नंबर, हाँ पंद्रह का सी नंबर होगा। इसे हम लोग और क्या कहते हैं, ठीक है, ठीक है, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, स्लैग इंक्लूजन, है ना। इसे हम लोग और क्या बोलते हैं, स्लैग इंक्लूजन, ठीक है, स्लैग इंक्लूजन, ठीक है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, स्लैग इंक्लूजन भी कहते हैं, स्लैग इंक्लूजन भी यहाँ पे इसे हम लोग कहते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पंद्रहवां नंबर। आगे हम लोग चलते हैं कि पिघली, यहाँ पे क्या है, पिघलित चालकीय स्लैग पूल क्या है कि जो हमारी पिघलित चालकीय जो स्लैग पूल के अंदर के भाग का तापमान लगभग कितना होगा, होता है, ठीक है, इसका तापमान कितना होता है लगभग सभी लोग बताएंगे, ठीक है। हाँ, स्लैग इंक्लूजन इसे हम लोग बोलते हैं, ठीक है। पिघलित चालकीय, ठीक है, स्लैग पूल के अंदर भाग के अंदर के भाग का तापमान लगभग कितना होता है, जल्दी से सभी लोगों को बताना है कि इसका जो अंदर भाग का तापमान होता है वो हमारा कितना होता है, ठीक है। सोलहवें नंबर का आंसर सभी लोग जल्दी से करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आंसर क्या आ रहा है, आंसर हमारा आ रहा है यहाँ पे ए नंबर, है ना। यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या है, 1930 है ना। क्या है, 1930 डिग्री सेंटीग्रेड है ना। क्या है कि जो हमारी पिघलित चालकीय स्लैग क्या होता है, पूल के अंदर के भाग का तापमान 1930 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। कितना होता है, 1930 डिग्री सेंटीग्रेड होता है ना। पिघला हुआ स्लैग क्या करता है, पिघली हुई मेटल की मेटल को रक्षात्मक कवच प्रदान करता है ना। पिघला हुआ स्लैग क्या करता है, पिघला हुआ स्लैग, पिघला हुआ स्लैग क्या करता है कि पिघली मेटल को, ठीक है, पिघली मेटल को सुरक्षात्मक कवच प्रदान करता है। क्या करता है, सुरक्षात्मक कवच प्रदान करता है ना, सुरक्षात्मक कवच प्रदान करता है। क्या करता है, सुरक्षात्मक कवच जो होता है हमारा, इसे यहाँ पे प्रदान करता है। पिघला हुआ स्लैग क्या करता है, पिघली मेटल को सुरक्षात्मक कवच है जो यहाँ पे प्रदान करता है ना। क्या करता है, सुरक्षात्मक कवच प्रदान करता है, ठीक है, ठीक है। और ये क्या होता है, जो हमारी वेल्डिंग का जो प्रक्रिया होती है ना, तो इस पूरी प्रक्रिया में स्लैग क्या करता है, ऊपर की तरफ जाता जाता है ना, पूरी प्रक्रिया में, ठीक है, पूरी प्रक्रिया में स्लैग जो होता है, पूरी प्रक्रिया में स्लैग ऊपर की तरफ जाता है, स्लैग ऊपर की तरफ जाता है, स्लैग क्या करता है, ऊपर की तरफ जाता है, ऊपर की तरफ क्या करता है, यहाँ पे जाता है, ठीक है। इसका ये होता है मतलब, ठीक है, किसका, जो हमारा पिघला हुआ स्लैग होता है, ठीक है।
आगे हम लोग यहाँ पे चलते हैं कि एसेटिलीन का औसत, ठीक है, कैलोरी मान होता है। एसेटिलीन का यहाँ पे औसत कैलोरी मान क्या होता है, सभी लोगों को यहाँ पे आंसर देना है, ठीक है। एसेटिलीन का औसत कैलोरी मान क्या होता है, जल्दी से सभी लोग सत्रहवें नंबर का आंसर करेंगे, ठीक है। सभी लोगों को जल्दी से यहाँ पे इसका आंसर करना है, ठीक है। कि यहाँ पे क्या है कि जो हमारा यहाँ पे जिसे हम लोग बोलते हैं, ठीक है, कि एसेटिलीन का औसत कैलोरी मान क्या होता है, ठीक है, इसका औसत कैलोरी मान क्या होता है, जल्दी से सब सभी लोगों को बताना है, ठीक है। एसेटिलीन का औसत कैलोरी मान क्या होता है, जल्दी से सभी लोग आंसर करेंगे, ठीक है। एसेटिलीन का औसत कैलोरी मान क्या होता है, जल्दी से सभी लोग आंसर करेंगे, ठीक है। सत्रह का ए नंबर यहाँ पे आना स्टार्ट हो गया है, ठीक है। इसका हमारा क्या होता है, ए नंबर होता है कि चौदह हजार केल्विन, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है हमारा चौदह हजार केल्विन जो यहाँ पे आपको दिया गया है ना, क्या होगा यहाँ पे चौदह हजार केल्विन, ठीक है, पर मीटर क्यूब, है ना। क्या होता है चौदह हजार केल्विन पर मीटर क्यूब, इसमें सभी लोग यहाँ पे क्यूब लगा लेंगे, ठीक है ना, चौदह हजार केल्विन पर मीटर क्यूब, ठीक है। क्या होगा चौदह हजार केल्विन पर मीटर क्यूब होगा, ठीक है ना। हाँ, कई बार क्या होता है यहाँ पे आपको क्या करेगा कि आपको ये वैल्यू तो सही दे देगा लेकिन ये जो है आपकी गलत दे देगा, है ना। तो आपको क्या है कि आपको मात्रक भी याद रखना है कि केल्विन पर मीटर क्यूब होता है ना। क्या होता है केल्विन पर मीटर क्यूब। इसका जो औसत कैलोरी मान होता है वो होता है चौदह हजार, ठीक है, चौदह हजार कैलोरी पर मीटर क्यूब, ठीक है, ये होता है हमारा। नेक्स्ट हमारा क्या होगा कि ठोस एसिटिलीन का घनत्व कितना होता है। नेक्स्ट ठोस एसिटिलीन का घनत्व हमारा कितना होता है, ठीक है, जो हमारे अठारहवें नंबर का क्वेश्चन है कि ठोस एसिटिलीन का घनत्व जो है हमारा कितना होता है, ठीक है, ठीक है, ठोस एसिटिलीन का घनत्व कितना होता है। हाँ, पंद्रह के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर से इसको क्या करते हैं, सिलेंडर में फिल किया जाता है ना। सिलेंडर में क्या करते हैं एसिटिलीन को हम लोग पंद्रह क्या करते हैं, पंद्रह के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर से फिल किया जाता है। इसका आंसर सभी लोगों को देना है कि ठोस एसिटिलीन का यहाँ पे घनत्व तो क्या होगा, ठोस एसिटिलीन का घनत्व तो क्या होगा, ठीक है। यहाँ पे आंसर आना स्टार्ट हो गया है ए नंबर, है ना। आंसर यहाँ पे क्या आ रहा है, आंसर यहाँ पे ए आ रहा है कि zero point seven six kilogram per centimetre cube, है ना। क्या होता है zero point seven six kilogram per centimetre cube क्या होता है, इसका जो है कि ये घनत्व होता है ना। इसका घनत्व तो क्या होता है एसिटिलीन का कि zero point seven six kilogram per centimetre cube. उसके बाद क्या है एसिटिलीन, ठीक है, एसेटिलीन में छुपी हुई अशुद्धियों के निराकरण हेतु, ठीक है, काम में लिया जाने वाला, यहाँ पे क्या है कि काम में लिया जाने वाला उपकरण है, क्या है कि अशुद्धियों के निराकरण हेतु काम में लिया जाने वाला उपकरण क्या है, गैस प्यूरिफायर या ब्लो पाइप या हॉस पाइप या फिर यहाँ पे ड्रायर, क्या है आप सभी लोगों को यहाँ पे आंसर करना है, ठीक है, क्या यहाँ पे लिया जाता है, ठीक है। सभी लोगों को यहाँ पे उन्नीसवें का नंबर आंसर देना है, है ना। इसका आंसर क्या है कि इसका आंसर होगा हमारा यहाँ पे, ठीक है, इसका आंसर हमारा क्या होगा, ए नंबर सभी लोग दे रहे हैं, गैस प्यूरिफायर, है ना। तो क्या होता है इसमें एसेटिलीन में जो छिपी हुई अशुद्धियां होती हैं तो उनको निकालने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, गैस प्यूरिफायर का यहाँ पे प्रयोग करते हैं ना। किसका प्रयोग करते हैं, गैस प्यूरिफायर का हम लोग यहाँ पे प्रयोग करते हैं ना, गैस प्यूरिफायर का यहाँ पे जो है प्रयोग किया जाता है, ठीक है। हम्म, उसके बाद अगला क्वेश्चन आप लोगों से, ठीक है, कि यहाँ पे क्या है, <clears throat> यहाँ पे जो है बीसवां क्वेश्चन जो है आप लोगों को आंसर करना है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, भार के आधार पर, ठीक है ना, यहाँ पे क्या है कि भार के आधार पे, ठीक है, भार के आधार पे, भार के आधार पे एसिटिलीन में कार्बन की प्रतिशत मात्रा, भार के आधार पर एसिटिलीन में क्या होता है, कार्बन की मात्रा कितनी होती है, सभी को यहाँ पे आंसर करना है, ठीक है। ठीक है, इसमें जो है कार्बन की मात्रा कितनी होती है, सभी को यहाँ पे आंसर करना है जल्दी से, ठीक है। इसमें जो है कार्बन की मात्रा आपकी कितनी होगी, सभी लोगों को यहाँ पे आंसर करना है, ठीक है। कार्बन, और यहाँ पे अगर हम लोग बात कर दें एक और गैस की जिसे हम लोग नाइट्रोजन बोलते हैं, ठीक है, जिसमें यहाँ पे नाइट्रोजन या जिसे हम लोग बोल लेते हैं, ठीक है, हाइड्रोजन बोलेंगे इसे, क्या बोलेंगे, हाइड्रोजन हमारा कितना होता है इस पे, ठीक है, हाइड्रोजन हमारा कितने परसेंट होता है, इसका भी आपको आंसर देना है, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या है, कार्बन की प्रतिशत मात्रा आपको बतानी है, ठीक है, और क्या करना है, हाइड्रोजन की प्रतिशत मात्रा आपको बतानी है, ठीक है ना। यहाँ पे आंसर कर रहे हैं कार्बन की प्रतिशत मात्रा के लिए रवि जी ने आंसर किया है सी, है ना, हाँ ठीक है, और उसके पहले आंसर किया है ए नंबर, है ना, कार्बन की प्रतिशत मात्रा के लिए ए नंबर है ना, बानवे पॉइंट थ्री परसेंट, और नाइट्रोजन हमारा कितना होता है, सेवन पॉइंट सेवन परसेंट, है ना, नाइट्रोजन हमारा कितना होगा इस पे, सेवन पॉइंट सेवन परसेंट होगा, है ना, नाइट्रोजन कितना होगा, ठीक है। एसिटिलीन का रासायनिक सूत्र क्या होता है, इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है, ठीक है, रासायनिक सूत्र इसका कितने लोग बता सकते हैं, एसिटिलीन का रासायनिक सूत्र जो है हमारा क्या होता है एसिटिलीन का, ठीक है, एसिटिलीन का रासायनिक सूत्र क्या होता है, ठीक है, ठीक है, कितने लोग यहाँ पे बता सकते हैं, ठीक है। इसका यहाँ पे क्या है कि जो रासायनिक सूत्र क्या होता है, ठीक है, और इसका विशिष्ट गुरुत्व क्या होता है, कितने लोग यहाँ पे बता सकते हैं, ठीक है। इसी एसिटिलीन का, ठीक है, विशिष्ट गुरुत्व क्या होता है, विशिष्ट गुरुत्व क्या होता है, इसका जो रासायनिक सूत्र होता है वो हमारा क्या होता है, सी टू एच टू, है ना। रासायनिक सूत्र हमारा क्या होता है, सी टू एच टू, है ना। और इसका क्या है कि विशिष्ट गुरुत्व कितना होता है, सभी लोगों को बताना है, ठीक है, ठीक है। इसमें विशिष्ट गुरुत्व होता है 0.91, क्या होता है, 0.91 होता है, ठीक है। एसिटिलीन का सूत्र सी टू एच टू होता है। और क्या है कि इसमें कार्बन की मात्रा बानवे पॉइंट थ्री, हाइड्रोजन सेवन पॉइंट सेवन, और इसका विशिष्ट गुरुत्व कितना होता है, 0.91 होता है, ठीक है। 1.1 कह लें या 0.91 होता है, ठीक है ना। हम्म, क्या होता है, 0.9 होता है यहाँ पे, ठीक है ना। तो आज के क्या है, आज के हमारे 20 यहाँ पे क्वेश्चन हो चुके हैं, ठीक है। और जो भी लोग यहाँ पे थ्योरी के हैं तो क्या है, थ्योरी की क्लास में 3 बजे जुड़ेंगे, क्योंकि वहाँ पे क्या है कि इलेक्ट्रोड के जो वहाँ पे क्या होते हैं, जो उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, जो इलेक्ट्रोड के ऊपर नंबरिंग होती है वो किस आधार पे होती है, उसकी हम लोग आज वहाँ पे बात करेंगे, ठीक है ना। तो आज की क्लास में हम लोग इसे यहीं तक रखते हैं, ठीक है। हाँ, यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ पे आंसर होगा हमारा ए नंबर सही होगा, ठीक है ना, बानवे पॉइंट थ्री, कितना, बानवे पॉइंट थ्री होगा, ठीक है ना। तो आज की क्लास में हम लोग यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं कल की क्लास में, ठीक है।